गुद मॉर्निंग एवरिवन, चिल्रेन, टूडे, वी विल रीट, इंग्लिश लिटरेचर, चैप्टर थिरी, सिक्स लिटिल माईस, छे छोटे चूहें, बढ़ जो एक माउस होता है, तो वो है एक चूहा होता है, अब यहाँ पर माईस है, यह माउस का प्लोरल है, ओके, त यहाँ पर हमारे सिक्स चूहें है, तो यहाँ पर हमने इसलिए इसको माईस बोला है, ओके, आप जैसा कि पिक्चर में देख रहे हैं, यह सिक्स माईस क्या कर रहे हैं, जैसा कि आपको कोटन का कोई भी कपड़ा हम बनाते हैं, रूई से धागा उसका बनता है, तो उसी के बारे में इस poem में दिखाया गया है इसमें हम इस स्टोरी में हम six little mice और इसमें एक pussy cat के बारे में दिया हुआ है चलिए six little mice sat down to spin pussy passed by and she peeped in छे चोटे-चोटे चुएं क्या कर रहे थे spin कर रहे थे मतलब धागा कात रहे थे ठीक है pussy passed by and she peeped in उसी वहीं से एक pussy cat जा रही थी तो उसने अंदर को जाका जैसा कि आपको picture में दिखाई दे रहा है what are you doing in your little den अब pussy ने उनसे पुछा किसे mice से कि आप इस छोटी सी अपनी गुफा है या छोटी सी जो भी चुएं के रहने की जगह है इसमें क्या कर रहे हो आप माइस क्या answer देते हैं we are weaving quotes for gentleman हम gentleman सज्जन वेक्तियों के लिए quotes बना रहे हैं she shall I come in and cut off the threads तो वो कहती है क्या मैं अंदर आ जाओं और इसके धागे काट दूँ oh no miss pussy you will bite off our heads little mice क्या कहते हैं क्योंकि देखो बच्चो बिली तो चुओं को खा जाती है मार कर तो इसलिए वो डरते हैं तो वो कहते हैं नहीं नहीं तुम मताना यहाँ पर तुम तो हमारे धागे नहीं काटोगी तो हमारे सर को ही काट दोगी next trust अब cat क्या कहती है trust me I will note मैं ऐसा नहीं करूंगी I will help you to spin मैं आपको कपड़ा बनाने में आपकी मदद करूंगी that may be so अब क्या कहते हैं little mice क्या कहते हैं कि हाँ ऐसा हो तो सकता है मदद तो कर सकती हो but you don't come in लेकिन तुम अंदर मत आना क्योंकि कि वह cat से डरते हैं okay तो आपको कैसी लगी बच्चो यह poem आपको दुबारा से read करना है okay